दोस्तों, प्रधानमंत्री आवास योजना की नई वाली लिस्ट, नई वाली सूची आ चुकी है। कैसे आप डाउनलोड करेंगे, कैसे उसमें आप अपना नाम देखेंगे, चाहे आप किसी भी राज्य से हों या फिर किसी भी डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं, तो बहुत आसानी से आप चेक कर पाएंगे। नई वाली लिस्ट आ गई है, सारा कुछ मैं लाइव बताऊंगा। वीडियो थोड़ी लंबी होगी मेरे दोस्तों, तो पूरा वीडियो देखिएगा ताकि स्टेप बाय स्टेप आप लोग सारा कुछ सीख सकें। तो बिना किसी देर हम इस वीडियो में बढ़ेंगे आगे। तो हेलो एंड welcome दोस्तों, आप देख रहे हैं Androidjunction यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है रूपेश। दोस्तों आइए चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। लाइव स्क्रीन पर चलते हैं और फिर सीख लेते हैं ना दोस्तों कैसे कैसे क्या करना है। दोस्तों मैं लाइव स्क्रीन पर हूं, आइए बताते हैं आप कैसे सर्च करेंगे अपना लिस्ट में नाम और कैसे चेक कर पाएंगे नई वाली लिस्ट को, ठीक है। तो दोस्तों देखिए, इसके लिए आपको करना क्या होगा, आ, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन के क्रोम ब्राउज़र में आना है और यहाँ पे लिखना है पी एम और इसके बाद आपको लिखना है ए वाई जी, ठीक है। यही लिख के आपको सर्च कर देना है। जैसे सर्च करेंगे ना तो पहले पर ही एक लिस्ट आएगी P M A Y G dot N I C dot in करके, इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे थ्री डॉट होगा कॉर्नर पे, इस पर आपको क्लिक करना है और डेस्कटॉप साइट का एक ऑप्शन इस पर चेक मार्क कर दीजिएगा, तो ये बड़ा सा ऑप्शन आपके सामने खुल जाएगा, ठीक है। पेज को जूम करिएगा ऐसे, और जब जूम करेंगे तो ऊपर बहुत सारे ऑप्शन होंगे। यहीं पर देखिए एक ऑप्शन होगा आवास सॉफ्ट करके, इस पर क्लिक करिए। नीचे जो तीर है ना, यहीं पे एक तीर थी दोस्तों, इस पर क्लिक करिए, ठीक है। अब इस पर क्लिक करने के बाद बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। तो दोस्तों हम क्या करेंगे, रिपोर्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जैसे रिपोर्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो थोड़ा सा लोडिंग करेगा और लोडिंग होने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा ऑप्शन आएगा जैसा कि आप देख पा रहे हैं। ए ए नंबरिंग से लाइन है, बी से है, सी से है, ऐसे आपको नीचे आ जाना है। एच नंबरिंग से एक लाइन होगी जैसा कि आप देख पा रहे हैं, और इसी के नीचे लिखा है बेनिफिशियरी डिटेल फॉर वेरिफिकेशन, इस पर क्लिक करिए। इस पर जैसे क्लिक करेंगे एक नया सा फॉर्म खुल जाएगा जैसा कि आप देख पा रहे हैं, और ऊपर होगा ऑल स्टेट और नीचे होगा सेलेक्ट। तो आपको क्या करना है, स्टेट पे ऐसे क्लिक करना ऑल स्टेट पे, और जिस राज्य से आप हैं ना उस राज्य का नाम लीजिएगा। जैसे मैं उत्तर प्रदेश से हूँ तो मैं उत्तर प्रदेश का यहाँ पे नाम ले लिया, ठीक है। अब यहाँ पे नीचे सेलेक्ट का ऑप्शन आता है, इस पर क्लिक करिए और आप अपना ज़िला लीजिए कि किस ज़िले से आप बिलोंग करते हैं। जैसे कि मैं गोरखपुर से हूँ तो गोरखपुर ले लिया, ठीक। एग्जाम्पल के तौर पे सारा डेटा मैं दोस्तों भर रहा हूँ तो ध्यान दीजिएगा। अब तीसरे नंबर पे आता है सेलेक्ट करने का ऑप्शन, तो हम इस पर क्लिक करेंगे और अब बोलेगा कि आपका कौन सा ब्लॉक है। तो जैसे कि हमने यहाँ से ले लिया सहजनवा ब्लॉक, तो मैंने इस पर क्लिक किया तो सहजनवा ब्लॉक सेलेक्ट हो गया, ठीक। नीचे फिर एक आएगा चौथे नंबर पर सेलेक्ट का ऑप्शन, इस पर क्लिक करेंगे और ये पूछेंगे कि अब आपका गांव कौन सा है, ठीक है। तो मैंने जैसे इस यहाँ पे ले लिया, ये आ, नीचे आता हूँ, और यह हरदी गांव ले लिया, ठीक है। अब मैं नीचे आऊँगा और यहाँ पे फिर से सेलेक्ट का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करूँगा और कौन से ईयर का Awas Yojana list आप चेक करना चाह रहे हो, तो सबसे लेटेस्ट दोस्तों 2023-24 यही है, तो हमने इस पर क्लिक कर दिया। अब क्लिक करने के बाद नीचे आएंगे, फिर से सेलेक्ट का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करेंगे तो बोलेंगे किस योजना के तहत आप लिस्ट चेक करना चाह रहे हो, तो प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण की लिस्ट हमें चेक करना है, तो इस पर मैंने क्लिक कर दिया, ठीक है। और उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे बोल रहा है कैप्चा दे रहा है, कैप्चा फिल करने के लिए। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं गणित में कुछ अंक आ रहा है सत्तर प्लस छब्बीस, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा छियानवे। इस तरह से आपका अलग कुछ होगा तो वह जोड़ के लिख दीजिएगा और लिखने के बाद आपको सबमिट वाली बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे अब दोस्तों यहाँ पे नीचे कुछ लिस्ट आ जाएगी, जैसे कि देख सकते हैं बेनिफिशरी का नाम आ जाएगा। तो फिर से हम थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे डेस्कटॉप साइट एक होगा, इस पर हम क्लिक कर देंगे और कंटिन्यू कर देंगे। तो यहाँ पे लिस्ट थोड़ी बड़ी हो जाएगी और यहाँ से आप चेक कर पाएंगे किनके नाम से आवास पास हुआ है और यहाँ पे फाइनेंशियल ईयर पता चल जाएगा और कैटेगरी वगैरह और उनका नरेगा जॉब कार्ड में नंबर वगैरह पता चल जाएगा। ये सारी डिटेल आप यहाँ से देख सकते हैं। लेकिन बहुत सारे गांव का ना दोस्तों इनवैलिड भी शो हो रहा है, मतलब जहाँ का भी रेडी नहीं हुआ वहाँ का इनवैलिड आ रहा है। तो घबराइएगा नहीं, कुछ दिन वेट करिएगा, उस गाँव का भी आने लगेगा जिनका इनवैलिड दिखा रहा है। कुछ कुछ गाँव का भी आया है, कुछ कुछ गाँव का इनवैलिड दिखा रहा है। जानकारी अच्छी लगी हो ना तो सपोर्ट करिएगा दोस्तों, वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब। दोस्तों बाय बाय।